अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मैं हूं Dr Maham Ashfaq. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है hypertension. Hypertension क्या होता है? hypertension हम कहते हैं कि अगर हमारा blood pressure एक नॉर्मल अमाउंट से ज़्यादा रहता है, हाई रहता है, जिसको हम high blood pressure भी कहते हैं, उस कंडीशन को कहते हैं hypertension. अब hypertension में होता क्या है कि जो हमारा blood pressure है बहुत ज़्यादा हाई रहना शुरू हो जाता है। इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं। इसमें जो है वो हमारा जो ब्लड है, खून है, वो बहुत गाढ़ा हो जाता है। कई कंडीशंस में हमारा खून बहुत ज़्यादा गाढ़ा होने की वजह से हमारा blood pressure जो है वो हाई रहना शुरू हो जाता है। इसके अलावा इसमें क्या होता है कि आपकी जो अंदर वाली आर्टरीज़, जो आपकी वेजल्स होती हैं ब्लड की, वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाती हैं, मोटी हो जाती हैं, जिनकी वजह से उनके अंदर फ़ैट जमना शुरू हो जाता है, चर्बी जमना शुरू हो जाती है। आप देख सकते हैं कि हेल्दी जो वेज़ल है या सेल्स हैं वो किस तरह से हैं और hypertension वाले किस तरह से हैं कि आपकी जो वॉल है वो बहुत थिक हो चुकी है वेज़ल की, जिसकी वजह से जो है वो फ़ैट जमना शुरू हो जाता है। इसकी एक बहुत बड़ी रीज़न है। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि high blood pressure की क्या रेंजेस आती हैं। 120 ओवर 80 अगर हम देखें तो ये नॉर्मल हमारा blood pressure होता है 120 और 80 एम एम एच जी। अगर हम देखें 120 और 80 से ज़्यादा अगर आता है, 130 ओवर 40, 50, 60 इस तरह जाता है तो इसको हम high blood pressure जो है वो या hypertension कंसीडर करते हैं। फॉर एग्जांपल आप इसको देख सकते हैं 130 ओवर 110, 150 ओवर 120, इस तरह से इसकी अमाउंट बढ़ती जाती है। और अगर 180 उससे ज़्यादा हो जाए तो ये सीवियर में आता है। इसके अलावा इसकी कुछ वजूहात हैं हमारे पास। आपका जो है वो खून जमना, अगर आपके खून में बहुत ज़्यादा फ़ैट है, इसके अलावा आपकी आर्टरीज़ का कोई मसला हो गया है, वेजल्स का हो गया है, आप कोई एक्टिविटी नहीं करते, वॉक नहीं करते, अच्छा खाना नहीं खाते, तो ये इसकी बहुत सारी रीज़न्स हैं। इसके अलावा इसके कुछ symptoms हमारे पास जो होते हैं, बेहोशी हो सकती है, आपको मतली फ़ील हो सकती है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा सर में दर्द रहती है, बहुत ज़्यादा चेस्ट पेन हो सकती है, आपको हार्ट बीट बहुत तेज़ हो सकती है, कुछ लोगों को मतली होती है, कुछ लोगों को वॉमिटिंग होना शुरू हो जाती है। अगर जो है वो आपका बीपी बहुत एकदम हाई हो जाए, शूट कर जाए, तो अक्सर लोग जो है वो चक्कर भी आ जाते हैं। अक्सर लोगों को थकावट बहुत रहती है जिस्म के अंदर। और इसके अलावा जो है वो आपका वॉमिटिंग का इशू स्टार्ट हो जाता है आपको, और आपके जो हार्ट बीट है वो बहुत तेज़ हो जाती है और आपको पसीना भी कुछ सूरतों में आना शुरू हो जाता है। इसके अलावा अगर आपका hypertension के सिचुएशन में है, बीपी आपका शूट कर जाता है, तो उसमें भी जो है वो आपको कुछ इश्यूज़ हो सकते हैं बॉडी में, हार्ट फेलियर हो सकता है, फालिज हो सकता है, आपकी आंखें ख़राब हो सकती हैं, हार्ट अटैक, इस तरह की कंडीशंस हो सकती हैं। अब हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं? इसके लिए हमें अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करना होता है, अपनी डाइट को मेंटेन करना होता है, साल्ट वाली डाइट ख़त्म करनी होती है, मतलब साल्ट कम करना होता है, फ़ैट कम करना होता है, चर्बी वाली चिकनाई वाली चीज़ें, हेल्दी डाइट लेनी होती है, फ्रूट्स लेने होते हैं, वॉक करनी होती है। इसके अलावा अपनी प्रॉपर आधा घंटा या पूरा घंटा एटलीस्ट वॉक या एक्सरसाइज करनी होती है, स्मोकिंग ख़त्म करनी पड़ती है। इसके अलावा कुछ खाने पीने की चीज़ों से भी आप अपना बीपी जो है मैनेज कर सकते हो। फ़िश खाएं आप जो है वो गंदम खाएं, ग्रेन्स जो होल ग्रेन्स होते हैं, अनाज होता है, वेजिटेबल, फ्रूट्स, इस तरह की जो हेल्दी डाइट होती है। इसके अलावा चर्बी, चिकनाई, जो बहुत कम चिकनाई वाला दूध होता है वो इस्तेमाल करें, लो फैट कहते हैं उसको। इसके अलावा आप अपनी कुछ नट्स वगैरह ले सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह थोड़े से यूज़ कर सकते हैं। इस तरह की चीज़ों से जो है वो आप अपने बीपी को मैनेज कर सकते हैं और अपने लाइफस्टाइल को बेटर कर सकते हैं।